नमस्कार, कमला मारकंडे पर दो वीडियो में पहले अपलोड कर चुकी हूँ, लेकिन वो उनकी लाइफ और वर्क्स पर बेस्ट थे और आज कमला मारकंडे का उपन्यास है, नेक्टर इना सीव, इस पर बात करते हैं नेक्टर मींस अमर्त होता है, और सीव मींस चलनी होती है तो चलनी में अगर आप कोई लिक्विड लेंगे, तो जाहर सी बात है, वो उसमें टिकेगा नहीं, नीचे निकल जाएगा तो यहां जो प्रोटेगोनिस्ट है, जो मुख्य पात्र है, उसकी लाइफ में सब कुछ उसको मिलता है यानि नेक्टर की फॉर्म में, अमर्त की फॉर्म में, लाइफ की जितनी भी अच्छी चीज़े होती है, वो अमर्त के समान होती है तो हर अच्छी चीज उसको हासिल होती है लेकिन सब कुछ उसके हास से निकल जाता है जैसे चलनी में से कोई भी लिक्विड निकल जाएगा तो ये कमला मारकंडे है और ये देखे शशी थरूर का एक कमेंट है कमला मारकंडे के बारे में मारकंडे वॉस पायोनियर फू इंडियन्स राइटिंग इन इंग्लिश यानि मारकंडे एक पायोनियर होता है अग्रदूत तो एक वो अग्रदूत थी फू इंडियन्स बारतियों को राइटिंग इन इंग्लिश जो के अंग्रेजी में लिखते हैं फिर देखिए ये एक कमेंट है न्यू यॉर्क टाइम्स का इस उपन्यास के बारे में क्या लिखते हैं न्यू यॉर्क टाइम्स ने लिखा है यानि ये जो उपन्यास है एक गाउं में सैथ है इन सदर्न भारत में शॉर्टली आफ्टर इंडिया गेंट इंडिपेंडेंस यानि भारत को स्वतंता मिलने के तुरंत बाद नेक्टर इन सीव यानि ये जो उपन्यास है पोर्टरेज दिखाता है थ्रू द लाइबस ओफिस के अरेक्टर्स अपने पात्रों के जीवन के माध्यम से और जो मुख्य पात्र हैं वो हैं रुकमिनी और नाधन रुकमिनी ही मुख्य पात्र है and their children और उनके बच्चे the hopes and aspirations यानि उम्मीदें और आकांगशाएं of a young nation एक नए राश्ट्र की recently embarked on recently जो हाल ही में embarked on मलब चल पड़ा हो किधर the path of development विकास के रास्ते पर surmounting यानि पार करते हुए विजयब प्राप्त करते हुए many obstacles बहुत सारी बाधाओं पर along the way रास्ते में तो भारत नया नया आजाद हुआ था और विकास के पत पर चल रहा था बहुत सारी बाधाओं का वो सामना कर रहा था उन्हें जीत रहा था उस वक्त की कहानी बया करता है यह पन्यास few novels यानि कुछ ही novels असे होते हैं ever published जो कभी प्रकाशित हुए हो have celebrated जिन्होंने celebrate किया हो the human spirit यानि मानवी spirit को आकंच्छाओं को या फिर जो मनोभाव होते हैं मनशे के उनको its sheer resilience resilience होती है जो मुसीवते होती है उनका सामना करने की ताकत resilience कहलाती है तो इसमें जो दिखाया गया है किस तरीके से मुसीवतों का सामना करती है रुकमिनी तो वो मुश्किल सही कहीं देखने को मिलता है with greater success यानि जितनी सफलता के साथ यहां दिखाया गया है इससे ज्यादा सफलता के साथ मुश्किल सही कैसी उपन्यास में देखने को मिलता है originally published in 1954 तो यह आपको date याद रखनी है कि यह उपन्यास मूल रूप से 1994 में प्रकाशित हुआ था to instant acclaim instant का मतलब तुरंत ही acclaim मने इसको प्रशेंसा मिली nectar in a sea became nectar in a sea बन गया an international best seller यानि अंतर राश्ट्रिय best seller बन गया मतलब सबसे ज़्यादा बिखने वाली किताब and that translated into 17 languages और उसको translate किया गया उसका अनुवाद किया गया 17 भाशाओं में this edition तो यह तो इस edition की बारे में बात हो ज़िए जो के book मेरे सामने है introduces a whole new generation to this classic of modern literature यानि यह जो edition है यह यह नई पीड़ी को अभगत कराएगा आधनिक साहित्ते से फिर देखिए नेक्टर इनसीव has a wonderful quiet authority अच्छा यह मैंने गलत पढ़ लिया यह जो पूरा comment था अभी आपने पढ़ा उपर तो शेशी थरूर का comment था और यह penguin books वालों का खुद का comment था जो अभी आपने पढ़ा New York Times का comment यह है नेक्टर इनसीव has a wonderful quiet authority यानि नेक्टर इनसीव में wonderful आश्यजनक quiet means शांत, authority मने ताकत है तो एक बड़ी आश्यजनक शांत, ताकत है फिर यह किस ने लिखा है देखिए एक और comment है Milwaukee Journal A novel to retain in your heart यानि ये एक ऐसा उपन्यास है जिसको आप अपने दिल में वसाई रख सकते हैं ठीक है, अब हम शुरू करते हैं novel तो 200 page का है तो पूरा upload करना मुश्किल है मैं आपको इसकी शुरुआत दिखाती हूँ कैसे होती है Sometimes at night I think that my husband is with me again यानि जहां ये उपन्यास शुरू होता है तो रुकमिनी है उसका पती मर चुका है वो अकेली है हलागि बच्चे उसके साथ हैं लेकिन पती नहीं है तो sometimes कभी-कभी at night रात को I think मुझे लगता है that my husband मेरा पती is with me मेरे साथ है again फिर से तो कभी रात को उसको ऐसा महसूस होता है coming gently वो धीरे-धीरे से आइस्ता से आता है through the mists यानि धुंद में से होता हुआ and we are tranquil और हम शान्त होते हैं together साथ साथ शान्ती से हम लोग साथ साथ होते हैं then फिर morning comes सुबह आ जाती है the wavering grey turns to gold तो जो wavering मने हिलता डुलता सा grey भूरा रंग है turns बदल जाता है to gold यानि सुनहरी रंग में यानि सूरज निकलाता है there is a stirring एक stirring होता है हिलना डुलना तो एक सरसराहट होती है within under as the sleepers जबके सोने वाले awake जागने लगते हैं and he softly departs और वो आहस्ता से विदा हो जाता है यानि उसको ऐसा महसूस होता है कि रात को उसका पती आता है धुन्द में से चलके फिर वो साथ में रहते हैं रात बर और सुभह जैसे ही लोग जगने लगते हैं वो चुपचाप चला जाता है नाथन अभी इससे परचित हुए थे उसका नाम भी आया था तो नाथन आता है ऐसा इसको महसूस होता है रुकमर्णी को हलांके वो इस दुनिया से जा चुका है तो ये जो पूरी कहानी चलेगी वो फ्लेश बेक में चलेगी ये जो शुरुआत हुए ये प्रेजेंट में हुई है और बागी कहानी फ्लेश बेक में अब सुनाईगी वो तो उपन्यास की शुरुआत में रुकमर्णी बताती है कि वो एक गाउं के मुखिया जी की बेटी है अच्छा खासा सम्रिध परिवार है प्रोस्परस फैमिली है तीन बेहनों की शादी हो चुए चार बेहने हैं कुल मिलाकर ये तो उनमें से तीन बेहनों की शादी खोब धूमधाम से हुई खोब पैसे थे मुखिया जी के पास लेकिन जब रुकमिनी की शादी का नमबर आता है तब तक उनके पैसे खतम हो चुके होते हैं और उसकी शादी होती है नाथन से और जब वो विदा होकर आती है एक बेल गाडी में हिलता डुलता लंबा सफर होता है वो शादी के बाद और वो रास्ते में ही सो जाती है और it was my husband who woke me जब वो अपने घर पहुंसते हैं तो वहाँ उसके पती उसको जगाता है my husband whom I will call Nathan मेरा पती जिसको के मैं Nathan कहकर ही बुला हूँ whom I will call here Nathan यहां तो Nathan कहूंगी for that was his name क्योंकि यही उनका नाम था although in all the years of our marriage हलांके मेरे आने वाले जो शादी के साल है I never called him that मैंने इस नाम से उनको कभी नहीं पुकारा for it is not meet क्योंकि यह उचित नहीं होता for a woman एक महिला के लिए to address her husband except as husband अपने पती को सिर्फ पती कहकर ही पुकारना होता नाम नहीं लेना होता तो आपने देखा होगा भारती परिवारों में महिलाएं अपने पती का नाम नहीं लेती we are home he cried हम घर आ गए वो चिलाया यानि नांथन ने कहा wake up उठो look देखो I woke मैं जगी I looked मैंने देखा a mud hut एक मिटी की बनी हुई कुटिया यानि वो जहां से आये उसका घर बहुत prosperous था तो अच्छे घर में रही है हमेशा सुख सुविधाओं में पली बड़ी है लेकिन यहां जाकर क्या देखती है वो कि एक मिटी की कुटिया है थैस्ट उस पर छपड़ पड़ा हुआ है small छोटी है set near a paddy field एक धान का खेत है उसके पास में वो कुटिया बनी हुई है with two or three similar hurts nearby और अगल बगल दो तीन कुटियां और बनी हुई है across the doorway a garland of mango leaves और दरवाजे पर एक garland टंगा हुआ है आम की पत्तियों का हिंदी में वैसे उसको बंदनवार बोलते हैं आम की पत्तियों का या शोक की पत्तियों का दरवाजे पर टंग दिया जाता है उसको बंदनवार बोलते हैं तो वही टंगया हुआ था symbol of happiness and good fortune उसको संकेत माना जाता है प्रतीक माना जाता है खुशहली का और सौभाग्य का dry now जो के अब सूख गया था and rattling in the breeze और हवा की वज़े से खड़खडा रहा था this is our home ये हमारा घर है my husband said मेरे पती ने कहा come I will show you आओ मैं तुम्हें दिखाऊंगा I got out of the cart मैं गाड़ी से नीचे उतरी stiff में यानी मेरा शरीर अकड़ गया था and with a cramp in one leg और एक कांग में तो cramp यानी जो muscles cramp हो जाती है cramp हो गया था we went in हम अंदर गए two rooms दो कमरे थे one a sort of storehouse for green तो एक कमरा तो ऐसा था जैसे कि एक अनाज बढ़ने के लिए storehouse हो भंडारन हो the other for everything else और दूसरा कमरा हर सारी चीज बाकी की चीज है दूसरे कमरे में थी a third had been begun एक और तीसरा कमरा बनना शुरू हुआ था but was unfinished लेकिन वो तयार नहीं हुआ था अधूरा था the mud walls were not more than half a foot high तो जो मिट्टी की दीवारें थी तीसरे कमरे के लिए तयार हो रही थी वो आधा foot से ज़्यादा उंची नहीं थी it will be better when it is finished जब ये पूरा हो जाएगा तो बहतर लगेगा he said यानि नाथन ने कहा I nodded मैंने से रहलाया I wanted to cry मैं रोना चाहती थी nothing but mud and touch कुछ भी नहीं था सिवाए मिट्टी के और छपड़ के was my home अब ये मेरा घर था my knees gave मेरे घुटने जबाब देने लगे first the cramped one पहले तो वो वाला घुटना जिसमें cramp आ गया था यानि नसें खिच गई थी देन दादर और फिच दूसरा खुटना भी जबाब दे गया and I sang down और मैं गिर पड़ी Nathan's face filled with concern Nathan का चेहरा चिंता से भर गया as he came to hold me जैसे उही उसने मुझे को पकड़ा मिलब एकदम से मुझे पकड़ने के लिए दोड़ा तो अपने ससुराल की दुरदशा देखकर उसको जिसे बेहोशी सी आ गई और वो एकदम गिर पड़ी कि ये भगवान ये मैं कहां आ गई it's nothing I said अरे कुछ नहीं हुआ है मैंने बोला I am tired मैं थोड़ी सी थक गई हूँ no more और कुछ नहीं I will be alright in a minute एक minute में मैं ठीक हो जाऊंगी तो ये उसकी life की शुरुआत है और चलिए अब इस उपन्यास की समरी देख लीजे रुकमिनी is the narrator of the story अब जैसा मैंने आपको दिखाया उसकी शुरुआत उपन्यास की कि रुकमिनी ही वर्नन करता है इस कहानी की she is the central figure वो मुखे पातर है of the novelist उपन्यास की her father was the head of the village उसके पिता जी गाओं के मुखिया जी थे he had four daughters उनकी चार बेटियां थी and he was not left with enough dowry और उनके पास परियाप्त दान देने के लिए मनलब दहेज देने के लिए पैसा नहीं बचा था to give in the marriage of his youngest daughter रुकमिनी अपनी सबसे चोटी बेटी रुकमिनी के दहेज में देने के लिए so रुकमिनी got married with Nathan इसलिए रुकमिनी की शादी Nathan के साथ हुई he was a poor farmer वो एक गरीब किसान था after completing six hours journey छे घंटे की यात्रा करने के बाद she became very sad to see her heart made of mud तो उसे बड़ा दुख हुआ कि उसके जो ससुराल है उसमें केवल एक कुटिया है जो कि मिटी की बनी हुई है अभी मैंने आपको दिखाया यह पन्यास में her neighbors told her उसकी जो पडोसने हैं वो उसको आकर बताती है that it was built by her husband with his hands कि ये जो कुटिया है जो पड़ी है उसके पती ने अपने हाथों से बनाई है she felt happy to hear it और ये बास उनकर फिर वो खुश हो जाती है कि उसका पती उसको इतना चाहता है कि उसके लिए अपने हाथों से ये कुटिया बनाई है तो वो ये सोचकर खुश हो जाती है रुकमिनी new to read and write रुकमिनी को लिखना पढ़ना आता है her mother was against her education उसकी माँ तो उसकी शिक्षा के खिलाफ थी but her father never objected to her learning लेकिन उसके पिता ने कभी भी उसकी पढ़ाई लिखाई पर एतराज नहीं किया रुकमिनी delivered a girl child अब यहाँ आने के बाद सस्राल में रुकमिनी के एक बेटी पैदा होती है नाथन वांटेड अ बेवी बॉय लेकिन नाथन को एक बेटा चाहिए था as his first child अपने पहले बच्चे के रूप में but he was happy लेकिन लड़की होने के बाद भी वो खुश था वैसे बेटा चाहिए था लेकिन लड़की होगी तो भी खुश था to see this beautiful baby इस खुशूरत बच्ची को देख कर the name her इरावडी वो उस बच्ची का नाम इरावडी रखते हैं after the name of the river एक नदी के नाम के अनुसार यानि वहाँ पर एक नदी वहती थी इरावडी नदी और उसी नदी के नाम पर अपनी बेटी का नाम रखते हैं अब इरावड शे साल की हो गई थी रुक्मिनी डिज नोट हैव अनदर चायल रुक्मिनी को दूसरा बच्चा नहीं हुआ her mother told her to hear a stone उसकी माने कहा कि बेटी एक पत्थर पहनो यानि ये विश्वास किया जाता है कि कोई ये पत्थर पहनने से अच्छा होता है लेकिन रुक्मिनी ने मना कर दिया कि वो पत्थर नहीं पहनेगी इसके लिए कि उसका दूसरा और बच्चा हो जाए she met dr. Kennington बजाय पत्थर पहनने के वो dr. Kennington से मिलती है he treated her doctor उसका इलाज करता है and she delivered a baby boy और फिर उसके बेटा पैदा होता है they named him Arjun वो बेटे का नाम Arjun रखते हैं after that she delivered four more sons उसके बाद वो चार और बेटों को जम देती है total मिलाकर छे बेटे हैं और एरा को मिलाकर साथ बच्चे हो गए अभी उनके मैं आपको characters के नाम जब बताऊँ ही तब आप इनसे और detail में मिलेंगे थंबी, मुरुबन, राजा and सेलवं तो ये चार बेटे हुए Arjun के बाद तो Arjun को मिलाकर ये पाँच हो गए रुकमिनी was good housewife रुकमिनी एक अच्छी housewife है ग्रहनी है, she grew vegetables in her house, वो अपने घर में ही सब्जियां होगाती है it helped her to save some money इससे उसको कुछ पैसा बचाने में मदद मिलती है, she saved 100 rupees, वो 100 रुपे बचाती है, which she spent in Iraq marriage जो कि वो इराकी शादी में खर्च करती है meanwhile इस वीच, a tannery was built, एक चमड़े का कारखाना बनता है, इन्दा विलेज गाउं में it brought the interruption of the town with its establishment it brought, यानि ये जो चमड़े का कारखाना है, ये लेकर आता है the interruption, यानि दखलनदा जी थोड़ी spelling में गलती है of the town शेहर का with its establishment, यानि अपनी इस्थापना के साथ, i-n-t-e-r-u-p-t-i-u-n होना जी the hearts were vacated and they were occupied by the town men ये जो कुटियां हैं, ये खाली की जाती हैं और उनको शेहर के लोगों के द्वारा occupy कर लिया जाता है, गेर लिया जाता है the life of Indian farmers is in the hand of nature and weather भारतिय किसानों का जीवन प्रकरती के और मौसम के हाथों में होता है, उस वक्त था अभी तो बहुत change आ गया है याई tube valve लग गए हैं और पानी की बहुत विवस्था हुई नहरें बहुत बन गई हैं, तो अब वो problem नहीं हैं जो पहले हुआ करती थी मौसम की मार, हलांके बारिश हो जाती है, तो वो फसलें अभी भी बरबाद कर देती है, लेकिन सूखे की वज़े से किसी का खेत किसी फसल सूख जाए, बारिश ना होने की वज़े से, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है इस वार बारिश जल्दी हो गई, इस ने सब कुछ बरबाद कर दिया, there was nothing to eat, खाने को कुछ नहीं था नाथन's paddy field was ruined by the storm, नाथन का धान का खेत, तूफाने बरबाद कर दिया अरजुन और थंबी गौट एंप्लोमेंट इंटेनरी, अरजुन और थंबी को चमड़े के कार खाने में काम मिल जाता है, meanwhile इरा's husband leaves her, इस बीच होता यह है कि इरा का पती उसको छोड़ देता है by saying that she is barren, यह कहके कि वो barren है, यानि बांज है बच्चे पैदा नहीं कर सकती हलांकि कमी इरा में नहीं थी, बलकि उसके पती में थी रुकमिनी was very sad, रुकमिनी बहुत दुखी होती है अपनी बेटी का यह हाल देख का, रुकमिनी as a sad, नाथन had relations with कुंती which was, who was her neighbor, यानि नाथन के कुंती के साथ संबंध होते हैं, नाथन भी बेवफाई करता है, जो के कुंती उनकी पड़ोसन थी, उसके साथ नाथन के संबंध होते हैं it came to रुकमिनी as a shock तो रुकमिनी को यह देख कर एक्दम धक्का लगता है, उदर बेटी को उसका पत्ती छोड़ देता है रुकमिनी गेव बर्थ to a son इस बीच रुकमिनी के भी एक और बेटा होता है, his name was Kutty उसका नाम Kutty था, तो आप हो गए ना छेद देखिए, और एरा को मिलाके साथ बच्चे हो गए, उपर पांच लड़कों के नाम थे, नाम याद कर लीज़गा अभी मैं बताऊंगी किरेक्टर्स के नाम तो उनको याद रखिएगा it was a hard time for her उसके लिए ये बड़ा मुश्किल समय था और आप लोग ये आश्चर मत कीजिएगा कि उसके साथ बच्चे थे, पहले इसी तरीके से बच्चे होते थे, साथ तो बहुत कम है 14-14 बच्चे होते थे लोगों के, हलांकि उन में से जादतर मर जाते थे, क्योंकि medical facilities वैसी नहीं थी जैसी आज है तो ये बड़ी मुसीवत का समय था उसके लिए इरा गोस फॉर प्रोस्टिशन, इरा वेश्यवरति अपना लेती है नोबडी हैस दगरेज तो इस्टॉप हर किसी में हिमत नहीं होती उसको रोकने की शी बिकम्स प्रेगनेंट एंड गिफ्स बर्थ टूए बेबी बॉय वो लग प्रोस्टिशन की वज़े से वो प्रेगनेंट हो जाती है तो इससे सावित होता है कि उसमें कमी नहीं थी और वो एक लड़के को जन देती है और इससे उसकी जो औरत होना इसत्री होना पूरा कम्प्रीट होता है यानि मा बनने के बाद ही एक औरत कम्प्रीट होती है तो इसलिए वो एक बेटे को जन देती है फिर देखें आगे तो जो कार खाने का मालिक है वो खेत खरीदना चाहता था और नाथन के पास कोई विकलप नहीं है सिवाए अपने खेत बेजने के इसलिए वो मुर्गन यानि उसका बेटा है वो अपने पत्नी के साथ शहर में रह रहा है और इसलिए वो वहाँ अपने बेटे के सपास जाना चाहता है आफ्टर लॉंग ट्रायरसन जर्नी एक लंबी थकाने वाली यात्रा के बाद दे रीच टू डॉक्टर बिर्ला एट कोईल स्ट्रीट वो डॉक्टर बिर्ला के पास पहुंसते हैं कोईल स्ट्रीट में और वो बताते हैं कि उसने तो काम बहुत पहले छोड़ दिया मुर्गन ने दो साल पहले इस फैमिली लिफ्स एट चामुंडे हिल और उसका परवार चामुंडे हिल पर रहता है फिर नाथन और रुक्मिनी वहां जाते हैं and felt shocked और उन्हें ये देखकर धक्का लगता है that मुर्गन had left his wife अमुं कि मुर्गन ने अपनी पत्नी अमुं को छोड़ दिया है and children और बच्चों को छोड़ दिया है and went away somewhere और कहीं चला गया है फिर नाथन और रुक्मिनी वापस आते हैं मंदिर पर they had no money to run back अब उनके पास कोई पैसा भी नहीं है जिससे गाउं वापस जा सके है here they met orphan pulley यहाँ पर उनकी मुलागात एक अनात बच्चे पुली से होती है वो ले पर भी है कोड़ी है उसके अंग गल रहे हैं सड रहे हैं तूट तूट कर गिर रहे हैं तो उससे मुलागात होती है he told them about the stone query अब इनके पास पैसा नहीं है तो pulley उनको बताता है एक stone query query मनले ख़दान होती है तो जहां से slate वगएरा जो निकाली जाती है खोद कर ख़दान को मिट तो उसके बारे में बताता है और नाथन उसमें काम करना शुरू कर देता है उस ख़दान में रुकमिनी earns annals by reading letters रुकमिनी क्योंके लिखना पढ़ना जानती थी तो लोगों के ख़द पढ़ती है पढ़कर सुनाती है और फिर उनके जवाब लिखती है तो ऐसे ख़द पढ़के और लिखके वो एक आना लेती है एक letter का और ऐसे पैसे कमाती है वन इयर पास्ट एक साल गुजर गया नाथन रुकमिनी ब्रोक स्टोन एंड अर्ण एट आनाज तो नाथन और रुकमिनी ये पत्थर तोड़ते हैं और आठ आना कमाते हैं और वो परियापत पैसा कमा लेते हैं बचा लेते हैं गाउन लोटने के लिए इट वोज़ रेनी डे बरसात का दिन था नाथन वोज़ बैट नाथन भी गया ये विकेम अनकॉंशस एंड डाइड और उसको फीवर हुआ बेहोश हो गया और मर गया इट वोज़ आयरनीकल ये वड़ी विडमना से भरा हुआ था दे हैड फोर संस उनके चार बेटे थे अलाइव जिंदा थे बट देर वोज़ नन विद देम लेकिन उनके साथ उसमें से कोई नहीं था वैसे फोर नहीं हैं उनके च्छे बेटे हैं तो यहाँ थोड़ा सा गड़बड है ये दिन ग बैक टू विलेज और भाड़े पर गाड़ी करके वो लोग गाउं वापस लोट गए रुकमिनी इनफॉर्म्स दैं अध नाथन एंड शी रुकमिनी उनको इनफॉर्म कर दिया सूचना देती है मतलब अपने परिवार के सदस्यों को अपने बच्चों को बताती है कि नाथ ने और उसने यानि नाथन और रुकमिनी दोनों ने मिलकर हैव एडाप्टेड पुली तो पुली को गोद ले लिया है एक बेटे के रूप में यहां आकर यह उपन्यास खतम होता है और यह देखिए लास्ट पेज है उपन्यास का जब वो घर पहुंचती है फ्रॉंदा अन्फिनिश्ट इसके फॉल्डेड बिल्डिंग और फिगर एमर्स केम रनिंग सेल्वं माइसन तो उस बिल्डिंग से जो के अन्फिनिश्ट थी इनकम पीर्ट थी पूर्टी उसमें से एक व्यक्ति निकल कर आता है और वो कौन था सेल्वं मेरा बेटा जब वो बापस शेहर से गाओं पहुंचती है थैंक गॉड है भगवान का शुक्रिया ही सैड उसने कहा are you all right क्या तुम ठीक हो माँ and he helped me और उसने मुझे पकड़ा my daughter joined us और हमारी बेटी ने भी आके मुझे पकड़ा her face making her breathless इतनी जल्दी में वो दोड़ कर आई कि इसकी सांस फूल गई pulley alone not of the family पुली ही एक ऐसा था जो कि परवार का नहीं था बाकी सब परवार के लोग थे standing a little apart awkwardly थोड़ा दूर खड़ा हुआ था मलब बेतर्तीब धंग से clutching in his arms the dum-dum cart I called to him और वो dum-dum गारी उसके हाथ में लगी हुई थी और मैंने उसको बुलाया my son I said मैंने कहा ये भी इरा बेटा है we adopted him हमने उसको गोद लिया है your father and I तुम्हारे पिता जी ने और मैंने मिलकर इसको गोद लिया था you look tired and hungry तुम बड़ी थकी हुई और भूखी लग रही हो इरा said इरा ने कहा taking his arm उसकी बहाँ प अच्छा ये पुली से कहा इसका मतलब इरा ने come with me and rest I will prepare the rice में साथ हाओ और आधाम करो मैं चाबल तयार करती हूं they walked on ahead वो आगे आगे चले तो पुली को लेके रा चली जाती है do not worry चिंता मत करो Selvam said Selvam ने कहा we shall manage हम सब कुछ समहल लेंगे there was a silence एक दम शांती होई I struggled मैं कोशिश कर रही थी to say कहने की what had to be said जो कुछ कहा जाना था do not talk everything इसके बारे में बात अभी मत करो he said tenderly उसने बड़े नाजब तरीके से कहा Selvam ने मां से कहा कि अभी मत बोलो unless you must जब तक कि बोलना जरूरी ना हो it was a gentle passing सब कुछ धीरे धीरे आहस्ता से गुजर गया I said मैंने कहा I will tell you later मैं इसके बारे में तुमको बात मे बताऊंगी तो यह last line है सुपन्यास के और यहां यह उपन्यास खतम हो जाता है और अब देखी characters रुकमिनी से आप अच्छे से परजित होई गए वो तो मुखे पात्र है नाथन उसका पती है उससे भी आप अच्छे से परजित होई गए और Kenny, Dr. Kennington तो उनको short में Kenny कहते ह यह वो एक गोरे डाक्टर हैं who ministers to the people in the village जो के गाउं के लोगों का इलाज करते हैं when Kenny helps रुकमिनी to overcome her infertility जब Kenny रुकमिनी की मदद करते हैं अपने बांचपन को जीतने में she is forever grateful तो वो हमेशा के लिए उनकी अनुगरहीत हो जाती है उनका इहसान मंद हो जाती है and the two become friends और वो दोनों दोस्त बन जाते हैं Kenny finds his Indian patients both endearing and frustrating Kenny को अपने भारतिय मरीज प्रिय भी है और वो वड़े frustrating भी है मलब परेशान करते हैं उसको सुनते नहीं है their poverty appalls him उनकी गरीबी उसको डरा देती है and he believes in fighting fate और वो भागे से लड़ने में विश्वास करता है a western viewpoint एक पाश्चात he voices throughout the novel वो इस पूरे उपन्यास में उसको आवाज देता है मलब दिखाता है Kenny is mysterious Kenny थोड़ा सा रहसे मई है private है मलब reserved है moody है and occasionally sharp-tongued और कभी-कभी जोर से भी बोलता है yet he does what he can from time to time to help Rukmani's family लेकिन जो कुछ भी वो कर सकता है वो करता है रुकमिनी के परिवार की मदद करने के लिए वक्त वक्त पर he is tall, lamba है and gaunt और पीला है and his eye is the color of a kingfisher's wing और उसकी आखों का रंग ऐसा है जैसे एक kingfisher जो कटफोडवा होता है उसके पंखों के रंग जैसा neither blue nor green ना तो नीला है और ना ही हरा है फिर next character है कुंती और कुंती से आप पर्चत है अभी इसके बारें बताया था नाथन से इसके relations है the village beauty यह एक गाउं की खुबसूरत इस्तरी है pregnant यानि उसके पेट में बच्चा है when rukmini first matter जब रुकमिनी की पहली मुलाकात होती है कुंती से कुंती is distant कुंती थोड़ी दूरी बना कर रखती है reserved यानि अप लेकिन जो मर्द हैं वो उसको देखकर provoke हो जाते हैं मतब उकसा देती है वो she rejoices और उसको बड़ा मज़ाता है when the ternary जब गाउं में जो चमड़े का कार खाना खुलता है makes the village गाउं को बना देती है जो ternary है larger और बढ़ा क्योंकि बाहर से शहर से लोग आ जाते हैं and more exciting और उर्जा से बरा हुआ उत्ते जना से बरा हुआ and she often goes to towns for the admiring looks she receives from young men तो उसे लोगों के द्वारा घूरा जाना इसको पसंद है कि लोग उसको देखते है यह वालोग उसको देखते हैं तो उस टाइप की है यह महिला हलांके महिलाओं को कोई घुरता है तो अच्छा नहीं लगता महिलाओं को लेकिन इसको अच्छा लगता है पिपल से she married beneath her लोग कहते हैं कि उसने beneath her जो जिसके योग है उससे नीचे शादी कर ली है और जब बुरा वक्त होता है तो कुंती भी वही अपनाती है जो इरा ने अपनाया था वैश्यवर्ती अपनाती है लोगों से पैसा एटती है इरा से आप परचित है रुकमणी की बेटी है और जब उसकी शादी होती है उसको बेरिन कहकर उसका पती छोड़ देता है लेकिन वास्ता में जो कमी थी वो उसके पती में थी वो तो बाद में जब प्रॉस्ट्रिट्यूशन अपना लेती है तो खुद प्रेगनेंट हो जाती है और वो एक इलेजिटमेट चाइल्ड को जन्म देती है और इसके बारे में ये चीज़ आप यार रखेगा अल्बिनो सन हर ओन इलेजिटमेट अल्बिनो सन तो अल्बिनो मतलब एक आपने देखा हुआ है रंग हीन वर्ण हीन लोग होते है उनके पिगमेंट नहीं होते जैसे हमारी स्किन है तो उसमें पिगमेंट नहीं होते पिंक सी आइज होती है बहुत ज़्यादा एकदम सा रंग होता है इनका तो इस तरिके का बच्चा है वो तो यह याद है कि में पूछ लिया जाता है और पुली से अपर्च थी है नौ साल का ये लेपर है ये नाइन इयर ओल्ड लेपर ओर्फन अनाथ बच्चा है और कोड़ी है फ्रम दा सिटी और हैड़ ऑफ गैंग ओफ स्ट्रीट चिल्डन यानि गली में जो आवारा बच्चे होते हैं उनका लीडर है उन बच्चों का और इनको ये लोग गोद ले लेते हैं नाथन और रुकमनी फिर ये बच्चे हैं नाथन और रुकमनी के मैंने आपको बताया था कि इरा एक लड़की है उनकी और उसके लावा छे लड़के हैं तो इनके नाम आप याद रखेगा सबसे पहल अर्जुन है तो अर्जुन रुकमनी और नाथन का बड़ा बेटा है सबसे पहला बेटा है फिर थंबी है रुकमनी और नाथन सेकेंड सन फिर मुर्गन है रुकमनी और नाथन थर्ड सन और तो यह जो मुर्गन है यही शहर चला जाता है और इसी के पास जाते हैं यह लोग तो यह याद रखिएगा कि मुर्गन शहर गया था और उसके पास ही रहने जाते हैं, रुकमणी और नाथन. तो यह मुर्गन इनका तीसरा बेटा है. फिर राजा है, रुकमणी और नाथन's fourth son. फिर सैलवं है, रुकमणी और नाथन's fifth son. तो इस सीक्वेंस में इनको याद कर लीजिए गा और फिर है ये कुटी ये जो छटा बेटा है लास्ट कुटी ये हुए इनके छह बेटे कमला मारकंडे आवाज बन गई है रूरल वोमन यानि जो गाउं की ओरत है ग्रामिर ओरत की और जो नई कॉंशनस मनें चेतना है ओफ इंडिया भारत की मनीशा रोय राइटी कमेंट्स अपॉन इट तो मनीशा रोय लेखिता है वो इस पर कमेंट करती है fortunately and unfortunately यानि सोभागे से और भागेहींता से इंडिया यूनिक पॉलिटिकल हिस्टी भारत का अद्विती राजनीतिक इतिहास makes it clear इसको थाबित करता है that we have learnt much from the best कि हमने बहुत कुछ सीखा है पश्चिम से but we can't do it for our advantage लेकिन हम इस जो हमने सीखा है पश्चिम से उसका फाइदा नहीं उठा सकते unless we also know यदि हम ये नहीं जानेंगे what unconscious tendencies कि कौन सी unconscious माने अवचेतन tendencies प्रवर्थियां of our own system हमारे खुद की व्यवस्था की created पैदा होई और still are created या अभी भी पैदा हो रही है in the unconscious यानी हमारे अवचेतन में नेक्टर नसीव is a story ये quotation आप डालें डालें नहीं ही तो कोई ऐसी जरूरत भी नहीं है नेक्टर नसीव is a story of a woman रुखमनी तो नेक्टर नसीव एक महिला एक औरत रुखमनी की कहानी है who struggles जो के संघश करती है hard कठोर throughout her life अपने पूरे जीवन and never circums before her destiny और कभी भी अपने भागय के सामने नहीं जुगती she is a fighter वो एक लड़ा का है the novel was published in 1954 ये उपन्यास 1954 में प्रकाशित हुआ था after independence यानि आजादी के बाद many women novelists picked up the pen यानि बहुत सारी महिला उपन्यास कारों ने कलम उठाई and right की जगह यह wrote होना चाहिए W-R-O-T-E past में आएगा ये sentence wrote about women's rights और लिखना शुरू किया महिलाओं के अधिकारों के बारे में and their assertions of identity assertion मने कहना, स्थापित करना और identity मने पहचान तो महिला के अधिकार और उनकी पहचान के बारे में लिखना शुरू किया अनिता देसाई, कमला मारकंडे and शशी देश पांडे are prominent writers among them तो ये तीनों लेखिका older generation की हैं और मुख्य लेखिकाए हैं इनमें आप रूथ प्रवर जहावाला का नाम भी शामिल कर सकते हैं उन्होंने भी बहुत कुछ लिखा है और उनकी short stories करीब 96 short stories हैं रूथ प्रवर जहावाला की उनमें भी आपको Indian society के बारे में देखने को मिलता है her parent is यानि उनके माता-पिता किसके? यहाँ थोड़े इसी गलती है यह books क्योंके जल्दबाजी में छपती है तो इनमें अकसर गलतीयां रहती है तो यहाँ हर होना चाहिए her father is a headman of the village उसके पिताजी यानि रुकमनी के पिताजी गाउं के मुखियाजी है he had four daughters उनकी चार बेटियां थी शांता, पदमिनी, ठंगम और रुकमनी three of them were married to good families तो जो तीन हैं शांता, पदमिनी और ठंगम इनके अच्छी परवारों में शादियां हो जाती है बट रुकमनी was married to a poor farmer Nathan लेकिन रुकमनी की शादी एक गरीब किसान Nathan से होती है her father did not have enough dowry to give her उसके पिता के पास परयाप्त दहेज नहीं बचता है रुकमनी को देने के लिए so she married to Nathan who owns a mud house इसलिए उसकी शादी Nathan से होती है जिसके पास एक मिट्टी का घर है I looked a mud hut तो ये तो अभी आपने देखा ही था मैंने दिखाय था आपको पन्यास में मैंने मिट्टी की कुटिया देखी थैज्ड जिस पर छपर पड़ा हुआ था स्मॉल चोटी थी सेट नियर अप एड़ी फील्ड एक धान के खेत के पास वो कुटिया बनी हुई थी विद टू और थ्री सिमिलर हर्ट्स नियर वाई तीन या दो या तीन एसी ही और जोबड़िया बनी होई थी पास ही मैं फिर नेक्स हैडिंग देखिए अन आइडियल वाईफ तो रुकमणी एक आधरश पत्मी है भले ही वो बड़े घर से आई है और यहां गरीब घर में आगई नाथन गरीब है और गरीब होने के बागजूद नाथन उसके साथ बेवफाई भी करता है तो इतनी सारी परिस्तियों का सामना करने के बागजूद भी वो बेवफाई भी नहीं करती है और वो पुरे समर्पन के साथ पूरे डेडिकेशन के साथ रहती है पूरी जिन्दिगी नाथन के साथ तो देखिए रुखमिनी न्यू रीडिंग और राइटिंग रुखमिनी को लिखना पड़ना भी आता है जबकि नाथन को नहीं आता शी फिल्स वरी हैप्पी वो बहुत प्रसंद होती है जब उसका पती नाथन उसको बताता है हलांकि उसके जो पड़ोसी हैं वो बताते है यह कुटिया उसने अपने ही हाथों से बनाई है उसको विश्वास है कि महनती बंदा है जो मुझे पती के रूप में मिला है और जो जमीन है इसमें से हम आराम से अनाज हुआ लेंगे भर पिट खा लेंगे शी और सो वर्क्ड हार्ड उसने भी कठन परिश्व किया वेरी सोन दे ओन बुर्क्स अ मिल्च गोट गिनी सेक्स फुल ओफ हस्क राइस तो बहुत जल्दी उनके पास बैल होते हैं जो दूद देने वाली बकरी होती है गिनी सेक्स यानि छोट छोटे बोरे होते हैं फुल ओफ हस्क राइस यानि जो धान से चावल निकला होता है तो चावल के बोरे होते हैं और फिंस और घर की जो सारी चीज़ें हैं शोगर, घी, वेजिटेबल्स यानि चीनी घी और सब्जियां ये सब कुछ होता है शी प्लांटेड पंकिन सीड्स वो कद्दू के बीज बो देती है और वेजिटेबल्स और दूसी सब्जियां बो देती है अपनी कुटिया के पीछे इट गेव हर एक्स्ट्रा इंकम और इससे उसको और ज़्यादा इंकम मिल जाती है औरतों में ये आदत होती भी है बचत करने की बड़ी जवरदस्त आदत होती है खासतर भारती औरतों में सबी के पास आपको पैसे मिलेंगे फिर देखिए एक सामाजिक महिला बेरी सून शी अडॉप्टेड दा वेज ओफ विलेज भई शादी से पहले उसने न कुछ काम किया था न और बड़े सुख सुविधाओं में पली बड़ी थी लेकिन यहां आके फिर उसने गाउं के जीवन को अपना लिया बारहे साल की उमर में उसकी शादी हुई थी यह सारी औरतें उसकी परोसने हैं यहां पर आप फ्रिस्टोब लगना चाहिए नेचर के बाद और when she delivered a baby boy यानि जब कुंती ने बेटे को जन दिया she helped her तो उसने उसकी मदद की after some time रुकमनी delivered a baby girl ले रहा कुछ समय बाद रुकमनी ने भी इरा नाम की बच्ची को जन दिया she helps her तो उसने भी उसकी मदद की रुकमनी has amicable nature रुकमनी का जो नेचर है परकरती है वो दोस्ताना है that's why dr. kennington and old granny have good relations with her इसलिए dr. kennington और बुड़ी कागी के अच्छे संबंध है उसके साथ रुकमनी a modern woman रुकमनी एक आधनिक औरत रुकमनी is born in village रुकमनी गाउं में पैदा होती है she has modern outlook towards life जीवन के प्रती उसका जो दिश्टी कौन है वो आधनिक है after ira's birth iraqe jan के बाद for six years, six साल तक she did not conceive यानि उसको pregnancy नहीं हुई her mother suggests उसकी माँ उसको सुझाब देती है to take the help of magic कि वो जादू की मदद ले यानि पत्थर धारन करे but लेकिन she goes to dr. kennington वो dr. kennington के पास जाती है and take the treatment और इलाज कराती है by his treatment उसके इलाज से she gives birth to sons वो बेटों को जन रिती है she saves hundred rupees to get married her daughter ira वो अपनी बेटी ira की शादी करवाने के लिए 100 रुपे की बचत करती है with the help of old granny बुड़ी ग्रैनी की मदद से she gets her married वो उसकी शादी कराती है her husband leaves her and puts the blame that she is barren उसका पती उसको छोड़ देता है और कहता है कि वो बांज है she feels insulated उसको बेज़ती महसूस होती है to save her brother from starvation अपने भाई को बुखमरी से बचाने के लिए she adopts prostitution वो prostitution अपना लेती है meanwhile इस बीच she becomes pregnant वो pregnant हो जाती है and proves that she is not parent और सावित करती है कि वो बांज नहीं है she gives birth to आना चाहिए a male child वो एक लड़के को जन देती है thus she supports her daughter इस प्रकार यह थोड़ा सा यहां पर गड़बर हो गया है यानि वो अपनी बेटी को support करती है यानि कि जो अपनी heroine है रुकमनी वो अपनी बेटी को support करती है तो यह सारी चीज़ें तो उसकी बेटी के लिए है और वो support करती है यानि कि रुकमनी she encourages his son Selvam to help Dr. Kenny in opening the hospital वो encourage करती है प्रोसाहित करती है अपने बेटे Selvam को कि वो Dr. Kenny की मदद करे hospital इस्थापित करने में she learns he learns medical work and assists him तो Selvam यह medical work सीखता है और उसकी मदद करता है next hiding देखिए an invincible character invincible जिसको जीता नहीं जा सकता अजे तो उसका जो चरित्र है वो अजे है कितनी भी परिशानिया आए उसको नहीं हरा पाती her life is a tale of struggle उसका जीवन एक संघश की कहानी है despite of being the daughter of head men daughters नहीं आएगा daughter आएगा एक मुक्या जी की बेटी होने के बाब दू she is married in a poor family उसकी शादी गरीब परिवार में होती है she has Arjun, Raja, Morgan, Thumbi and Selvam five sons किसका नाम खा गए भाई एक रह गया she faces many problems in her life apart from eras woeful wedding यानि एक तो उसकी बेटी की शादी इतनी दुखत होती है उसके अलाबा इतनी सारी problems वो face करती है Raja worked at Trenary Raja Trenary यानि जो चमडे का कारखाना है उसमें काम करता है he is caught stealing उसको चोरी करते हो पकड़ा जाता है and he was beaten to death उसको मार मार कर पीट पीट कर उसकी मार दिया जाता है the officials come to satisfy her that it was only their son's fault और अफसर आते हैं उसको बताते हैं कि तुम्हारे बेटे की ही गलती थी they want to give her compensation वो उसको शतिपूर्ती देना हरजाना देना चाहते हैं at this spur she retorts वो कहती है that her son was invaluable कि उसका जो बेटा था वो तो बेश कीमती था nothing can compensate his death कुछ भी कोई भी पैसा उसकी मौत का हरजाना नहीं दे सकता कितना भी पैसा हो लेकिन बेटे की कीमत थोड़ी हो सकती है when there was drought in the village जब गाव में सूखा पड़ता है she goes to town to live with Morgan तो वो शहर जाती है Nathan के साथ Morgan के साथ रहने को on reaching there she found out that Morgan has run away after leaving her नहीं आएगा his आएगा his wife and children तो शहर पहुँचकर उसको पता चलता है कि Morgan तो अपने बीवी बच्चों को छोड़ कर ही भाग गया है Rukmani and Nathan don't have money to return back to the village इन दोनों के पास गाउन लोटने के पैसे नहीं है he works in a lime query and she writes letter to earn money तो जो नाथन है वो ख़दान में काम करता है पथर की ख़दान में और वो खत लिखकर और पढ़कर अपने पैसे कमाती है in the end Nathan dies अंत में Nathan की मौत हो जाती है due to high fever तेज बुखार की वज़े से and cold और सर्दी की वज़े से Rukmani says Rukmani कहती है यानि यह तो मैंने आपको बताई था जहां शुरुआत होती है इस उपन्यास की तो वहाँ पर यह dialogue है कि कभी-कभी मुझे लगता है कि मेरा पती मेरे पास आता है और फिर सुभह होती है तो चला जाता है फिर next heading देखिए her fortitude fortitude होता है हिमत तो Rukmani हिमत वाली महिला है she is an epitome of courage बिलकुल epitome मने आप प्रतिमूर्थी किया सकते है हिमत की मूर्थी है her life is victim of natural calamities उसका जीवन शिकार बनता है जो natural calamities होती है अगरतिक आपदाओं का शिकार बनता है after iras marriage iraqi शादी के बाद there was early rain बर्षा जल्दी हो जाती है there was water all around चारों तरफ पानी भर जाता है the hurts were ruined सारी जोंपडियां बरबाद हो जाती है the fields were full of water खेतों में भी पानी भर जाता है nothing was left in नाथन's field नाथन के खेतों में कुछ नहीं बचता the storms had destroyed coconut trees also तूफान ने coconut के पेड़ों को नारियल के पेड़ों को भी बरबाद कर दिया there was nothing to eat खाने को कुछ भी नहीं बचता है another year एक और साल ऐसा आता है there was no rain के बारिश ही नहीं होती तो मौसम कुछ ऐसा ही रहता है कभी तो बाढ़ा जाएगी इतना पानी बरसेगा कभी बारिश ही नहीं होती तो सूखा पड़ जाता है बारिश नहीं होती they have to sell their fields उनको अपने खेत बेचने पड़ते हैं and leave the village और गाउँ छोड़ना पड़ता है to go to town शेहर जाने के लिए to live with मुर्गन मुर्गन के साथ रहने को thus इस प्रकार रुकमनी is a representative रुकमनी प्रतनेजित्थ करती है of a rural woman in India भारत की जो ग्रामीर महिलाएं हैं उनका प्रतनेजित्थ करती है who lives hand to mouth जो के hand to mouth मने गरीबी में जीवनियापन करते है and it's struggle hard to survive और जीवित रहने के लिए उनको कठोर स्वंघश करना पड़ता है और भी अगर आप ज़्यादा जानना चाहें इस character के बारे में तो ये journal है The Criterion An International Journal in English और इसका जो August 2016 का issue है इसमें एक research paper मेरा publish हुआ था तो मैं आपको देखे उसकी details दे दे रही हूँ आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं ठीक है और इसमें मैंने भी बहुत detail में कमला मारकंडे के उपर sorry नेक्टर नसीव पर लिखा था और especially ये character था हमारी heroine का और ये title था paper का potentiality and timority of rural Indian women as reflected in कमला मारकंडे नेक्टर नसीव तो अगर आप Google पर ये title भी type कर देंगे तो पूरा research paper आपके सामने निकल के आ जाएगा आप उसको पढ़ सकते हैं यहां मैंने बहुत detail में रुकमणी के character के पिरे मैं discuss किया है तो आप चाहें तो ये देख सकते हैं अगर आप graduation level पर लिख रहे हैं जैसे कि मैं जो upload कर रही हूं मैं लिए 6th semester के लिए upload कर रही हूं तो आपके लिए इतना ही काफी है character sketch जो मैंने दिखाया है लेकिन अगर MA level का आप लिख रहे हैं तो फिर एक बार मेरा वो रिसर्च पर आप देख लीजेगा उसको print out निकाल लीजेगा आपकी काम आएगा अब हम कुछ multiple choice questions देखते हैं कमला मारकंडे was born in तो इनका जनव 1924 में हुआ था अभी आपने देखा ही कि उसकी जो narrator है खुद रुकमणी है फिर what is the original name of कमला मारकंडे तो कमला मारकंडे का original name क्या था तो उनका original name कमला पुर नहीं था फिर नेक्टर इनसीव was published in तो नेक्टर इनसीव कब प्रकाशित हुआ 1924 में प्रकाशित हुआ पूरी कहानी next who was रुकमणी's father रुकमणी के पिता जी कौन थे तो वो गाउं के मुखिया जी थे village headman फिर next question what is the name of रुकमणी's daughter रुकमणी की बेटी का नाम इरावडी है और जादातर पूरे नॉबल में इरा कहके ही उसको पुकारा जाता है इरावडी नदी के नाम पर रखा गया है फिर who helps रुकमणी in finding out a match for रुकमणी के लिए रिष्टा ढूनने में कौन मदद करता है रुकमणी की तो old granny यानि जो बुडी दादी मा है वो मदद करती है next question why does रुकमणी's husband leave her इरा का पती उसको क्यों छोड़ देता है by blaming her उसको दोश लगा के तो उसको दोश लगाता है कि वो barren है यानि बांज है फिर what's the name of इरासन इरा के बेटे का नाम सैक्रावानी है और आपको मैंने बताया ही था उसके बेटे का pigmentation नहीं है pigments नहीं है उसकी skin में तो उस तरीके का बच्चा है वो फिर who returns with रुकमणी when she comes back to the village तो जब गाओं को वापस आती है रुकमणी तो उसके साथ में कौन आता है तो पुली आता है एक कोड़ी है बच्चा ले पर है और उसको इन्होंने गोद ले लिया है फिर question number 12 देखिए रुकमणी के पती का नाम आप जानते ही है नाथन फिर where does the novel set in तो ये जो उपन्यास है इसकी पिष्ट भूमी क्या है a village of South India तो दक्षन भारत के गाओं में set है ये उपन्यास where does नाथन work यहां works नहीं आएगा at in town तो शेहर में नाथन कहां कहां करता है in a lime query तो एक ख़दान में पत्थर की ख़दान में काम करता है lime query मतलब वही जो slate वगारा का पत्थर निकाला जाता है फिर lime में वैसे चूना होता है तो चूना पत्थर कह सकते हैं तो डोक्टर केनी इन बिल्डिंग हॉस्पिटल तो डोक्टर केनी का हॉस्पिटल बनवाने में कौन मदद करता है selvum मदद करता है याद रखेगा बहुत important है इसके सारे बच्चों के जो नाम है जरूर याद रखेगा खासकर यह selvum है इनमें से रुकमनी का बेटा कौन नहीं है तो पुली नहीं है पुली वोलर का है जिसको इन्होंने गोद लिया है जरूर याद रखेगा वाट इस दे नेम ऑफ मुरगन स्वाइफ मुरगन की पत्नी का नाम अमू है जिसको छोड़के चला जाता है मुरगन फिर what are the themes of the novel nectar in a sea तो ये जो पन्यास है nectar in the sea इसकी क्या themes है यानि विशेवस्तू क्या है तो ये सारी विशेवस्तू है उसमें hunger, भूख की बात होती है superstition यानि अंदविश्वासों की भी बात होती है जो मा है रुकमनी की वो उसको advice देती है नहीं के बेटी पत्थर पहन लो तुम्हारे बेटा नहीं हो रहा है फिर poverty, गरीबी तो देखी रही है पूरे में तो all of these आएगा फिर how many अगर themes पर question आता है तो इनी को headings बनाके आप थोड़ा detail में लिख दीजेगा और examples दे दीजेगा भूख के, गरीबी के, सुपरिस्टीशन के फिर how many anas does rukmini earn by reading and writing a letter तो कितने आना कमाती है रukmini खत लिखकर और पढ़कर तो an anas each हर खत का लिखने का पढ़ने का एक आना लेती है how does nothing die नाथन की मौत कैसे होती है fever and cold बुकार से और सरदी से तो ये multiple choice questions थे मुझे लगता है ये वीडियो मैं यहीं सबाप करना चाहिए कुछ बच्चे पूरा उपन्यास upload करने की request करते हैं जो के अभी तो संभब नहीं है भाविश्य में कभी वक्त मिलेगा तो ये काम भी करूँगी वैसे तो मैंने dramas upload किये हैं ड्रामा थोड़ा छोटा होता है novel की comparison में तो वो तो हो जाता है लेकिन novel को upload करना बहुत मश्किल है लेकिन भाविश्य में कभी कोशिश करूँगी और तब तक के लिए धन्यवाद